हेलो दोस्तों, नमस्कार। Uniqueal Sound का और एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आपको टाइटल देख के पता चल ही गया होगा कि टॉपिक क्या है। तो टॉपिक है how to set mixer in live program. Live program में हमारा मिक्सचर को कैसा सेट करना चाहिए। सेट तो हर कोई कर लेता है, लेकिन अच्छी तरह से परफेक्टली सेट जो होता है वो बहुत मायने रखता है, तो वो प्रोफेशनली काम होता है। तो चलिए उस वीडियो के ऊपर जाएंगे। जाने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को क्लिक जरूर करें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए देरी ना करते हुए वीडियो के ऊपर जाएंगे। जाने से पहले मैं दोस्तों बता दे-, बता दूं कि आप और भी इसका जो एक वीडियो होने वाला है, इसका एक सीक्वेंस होने वाला है। तो आप इस वीडियो के अंदर आप कितना आप मतलब हमको कितना सपोर्ट करते हैं उसका ऊपर डिपेंड होगा कि दूसरा वीडियो होगा कि नहीं इस टॉपिक को लेके। इस टॉपिक का जो पार्ट टू होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो अनके ही अनसुनाई वाली जो चीज़ है वो हम बताने वाले हैं। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा और वीडियो को अच्छे से अच्छे तरह से सपोर्ट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, तो ही हम उस वीडियो को लेके आएंगे। तो चलिए वीडियो के ऊपर चलते हैं। तो देखिए वीडियो में क्या है और ये टॉपिक में क्या है। तो वीडियो तो आप देखेंगे ही, और टॉपिक जो है आपका वो how to set mixer in live program. Live program के अंदर हम मिक्सचर को सेट कैसे करें। तो सेट करने का बहुत सारे तरीका है। तो तरीका का जो परफेक्ट तरीका है, जो मुझे पता है, जो हम करते हैं, जो हमसे सही होता है, जो लोग भी बोलते हैं कि सही होता है, तो उसी को लेकर हम आज बात करेंगे। तो देखिए मिक्सचर हम जब सेट करते हैं, सिर्फ पर्टिकुलर मिक्सचर की बात बोलूँगा, एम्पलीफायर वगैरह का बात नहीं करूँगा, वो भी बताऊँगा लेकिन इतना ज़्यादा एक्सप्लेनेशन के साथ नहीं होगा वो। तो जो हमारा मिक्सचर है हम उसको सेट कर लेते हैं। उसमें हम अगर अर्थिंग का पोर्ट रहता है, अर्थिंग का ऑप्शन दिया और हुआ रहता है तो अर्थिंग का भी ऑप्शन हम देते हैं। तो इसके लिए आपको क्या होता है कि अगर आपके पास मान लीजिए माइक्रोफोन चार पांच चलेगा और वायरलेस माइक्रोफोन भी एक दो चलने वाला है, और हमारा जो है लाइन सिग्नल जैसे कि ऑक्टापैड हो गया, बेंजो हो गया, मतलब इलेक्ट्रिकल बेंजो हो गया, गिटार हो गया और कीबोर्ड हो गया, इस टाइप का अगर कोई चीज़ चलता है तो आप अच्छी तरह से ध्यान में रखिएगा कि इसको कैसे सेट करना है। तो सेटिंग के ऊपर भी जाएंगे, पहले इंस्टॉलेशन के ऊपर जाते हैं, इंस्टॉलेशन कैसे करना चाहिए। तो इंस्टॉलेशन जो होता है हमारा, इंस्टॉलेशन के अगर बात किया जाए तो इंस्टॉलेशन में।
आपके जो इन, इनपुट रहते हैं, जैसे कि आपका हो गया माइक्रोफोन हो गया, लाइन लेवल का सिग्नल वाले हो गया, ऑक्टापेड बैंजो, गिटार जो भी है आपका वो हो गया, आप उसको पहला आप सारा कुछ चीज़ आप इंसर्ट कर लीजिएगा, या फिर एक एक करके भी इंसर्ट कर सकते हैं। एक एक मैं क्यों बोल रहा हूँ, एक एक सही होता है, क्योंकि देखिए आप पहले तो इंस्टॉल कर लीजिएगा, फिर बाद में ऐसे भी डायरेक्टली भी आप डायरेक्टली इंसर्ट करके चला सकते हैं। मान लीजिए आपके पास स्नेक केबल है और आप तो एक एक को लगाएंगे नहीं, जो भी लगाएंगे एक साथ लगाएंगे। जैसे स्नेक केबल में सोलह चैनल तक रहता है, चौबीस चैनल तक रहता है, या फिर जो भी हमारा जो स्टेज बॉक्स रहते हैं उस हिसाब से आपका जो कनेक्टर है आप कनेक्ट कर लिए। अगर मान लीजिए आपका कंसोल चौबीस चैनल का है और आपको चौबीस चैनल ही आपको वहाँ पे यूज होता है, या फिर सोलह सोलह चैनल का है, सोलह चैनल फुल्ली यूज होने वाला है, तो उस हिसाब से आप सोलह चैनल को एक से सोलह तक आप इंसर्ट कर लिए। फिर बाद में आपको क्या करना पड़ता है, कोई कोई हमारा वही जो स्टेज बॉक्स है या फिर स्नेक केबल है वहीं से आपका आउटपुट भी दे देते हैं मॉनिटर सेक्शन के लिए, और या फिर ऑडियंस के लिए भी वहीं से दे देते हैं। लेकिन होता क्या है देखिए, अगर आप ऐसे ही दे चुके हैं तो ये सही बात है। आप पहले क्या होता है कि आप एम्पलीफायर वगैरह ऑन करके आप पहले गाना चलाते हैं, गाना चलाने के बाद मशीन को थोड़ा रनिंग में रखते हैं, रनिंग करने के बाद आपको क्या होता है, रनिंग करने के बाद आप इंसर्ट करते हैं जो भी चीज़। तो ऐसे भी आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसमें क्या है, आप जो जब आप चेक करते हैं, जो साउंड को चेक करते हैं, तब आपका फॉल्ट निकल जाता है। कब, या इस माइक्रोफोन में थोड़ा प्रॉब्लम है या फिर वो वायर में थोड़ा प्रॉब्लम आ गया है, तो इस टाइप का करके
प्रॉब्लम आ ही जाता है। तो इसमें क्या होता है देखिए, तो जो भी प्रॉब्लम है आपको वो तो पहले ही आप घर से सेट करके आए होंगे, तो वो तो डायरेक्ट फील्ड में तो आप ये सारा कुछ प्रॉब्लम फेस करेंगे तो वो आपके लिए परेशानी हो सकता है। तो आप एक काम कीजिएगा, जो भी आपका यूज होने वाले जितने भी सारे सामान है तो आप उसको तो घर में चेक कीजिएगा, किसमें अगर फॉल्ट है तो आप उसको रिस्टोर कर सकते हैं, मतलब उसको चेंज कर सकते हैं या फिर दूसरा लगा सकते हैं। आप एक्स्ट्रा भी तो लेके जा ही जा ही चुके होंगे, तो एक्स्ट्रा जो भी आपका केबल्स हो गया, माइक्रोफोन्स हो गया, तो हर सामान में एक दो चीज़ ज़्यादा लेके जा, जाइएगा, तो उसमें क्या है आपका बहुत सारे चीज़ बच जाएगा, तो आपको बहुत सारे परेशानी से मतलब फुर्सत मिल ही जाएगा। तो चलिए अभी मेन टॉपिक के ऊपर आते हैं, तो इसको सेट कैसे किया जाता है। तो पहले जो होता है दोस्तों, आप कोई भी चैनल अगर इनपुट दे देते हैं, आप कैसे करते हैं, पहले कोई कोई फ्रेंड्स ऐसे ऐसे होते हैं कि पहले फेडर बढ़ा देते हैं, इको इको बैंड सेट कर लेते हैं, फिर बाद में उसका ज्ञान वगैरह सेट करते हैं। लेकिन मैं बोलूँगा ऐसा नहीं करना है आपको।
तो कैसे करना है, तो पहले देखिए जैसे ऊपर से आ रहा है, मान लीजिए आपका सिग्नल कहाँ से आ रहा है, स्टेज बॉक्स के थ्रू आपका कंसोल में आ रहा है या फिर डायरेक्टली माइक्रोफोन से आपका कंसोल में आ रहा है। तो आपका पहला पहले क्या करना होगा, आपको पहले देखना होगा कि वो किस टाइप का, मतलब किस टाइप का आपका जो इनपुट है वो किस टाइप का है। तो आपको अगर मान लीजिए आपको ये पता चल गया कि ये किस टाइप का आपका इनपुट है, मान लीजिए आपका एक नंबर है, एक नंबर में आपका दिया गया है तबले का बाएं तरफ का, मतलब जो दग्गा रहता है, बेस पार्टीशन रहता है, उसको आप दिए होंगे। तो बेस पार्टीशन में क्या होता है, तो उसमें आपको जो है लो कट पहले फीचर्स जो रहता है आपका फैंटम पावर का हो सकता है, आपका लो कट का फैंटम पावर तो आपको वहाँ ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर सुपर कार्डियोइड वाला माइक्रोफोन जो जो आपका कंडेंसर माइक्रोफोन होते हैं, अगर आप वो वाला स्टेज में यूज किए हैं तो आप वहाँ से फैंटम पावर को ऑन कीजिएगा। अगर डायनामिक माइक्रोफोन है तो उसका कोई ज़रूरत तो है नहीं, तो उसको आप बंद ही रखें तो अच्छा है। ज़्यादातर डायनामिक माइक्रोफोन ही यूज होते हैं। फिर बाद में आता है हंड्रेड हर्ट्ज का कट वाला ऑप्शन। तो आप वहाँ पे आपका क्या है, आप पेड वगैरह चल रहा है तो वहाँ से आप हंड्रेड हर्ट्ज को कट भी कर सकते हैं और ना भी करें तो भी बेहतर है, कोई बात नहीं, आपका क्रॉसओवर है वो वो आपका आराम से सेट हो ही जाए। फिर बाद में आएगा क्या कि गेन या फिर कंप्रेसर। देखिए आपका कंप्रेसर कब हम लगाते हैं, कंप्रेस कब किया जाता है, कंप्रेसर कंप्रेस कब किया जाता है कि आपका जो जो हमारा जो सिग्नल होता है उसको एक एक ही मतलब एक ही लेवल में रखने के लिए हम कंप्रेसर का यूज करते हैं। कोई कोई दोस्त बोलता है कि कंप्रेसर लगा लेने से हमारा जो गेन होता है, वॉल्यूम होता है, वो कम हो जाता है। मुझे भी पता है कम होता है। क्यों पता होता है? क्योंकि वो दूसरे चैनल में जो इनपुट किया गया रहता है जो सिग्नल, उसके साथ इसको मैचिंग कर लेता है कंप्रेसर। आपको ये समझना पड़ेगा। फिर बाद में आएगा क्या आपका गेन। गेन में क्या होता है दोस्तों, गेन में आपका जो होता है गेन आपका जी जो इनपुट आ रहा है, मैं बहुत सारे वीडियो में बता चुका हूँ कि गेन क्या होता है। परफेक्टली गेन स्ट्रक्चर को लेके भी हमारा वीडियो है, आप जाके देख सकते हैं। तो गेन क्या होता है उस वहाँ पे बताया गया है। तो आपका जो इनपुट सिग्नल है वो कितना आ रहा है, आप वहाँ से गेन को खोल के आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो इस टाइप का करके गेन तो गेन तो आपका परफेक्टली आप सेट कर लेंगे। कैसे? पीएफएल से। तो पीएफएल का मतलब क्या होता है, देखिए पीएफएल का प्री फेडरलेशन रहता है। जो पीएफएल में पीएफएल में दोस्तों होता क्या है कि पीएफएल जब आप ऑन कर लेंगे फिर बाद में धीरे धीरे आपको गेन को खोल देना है। गेन आप जब खोलेंगे देखेंगे कि वहाँ पे एक पीक का इंडिकेटर होगा, पीक इंडिकेटर होगा और उसी के साथ आपका पर्टिकुलरली जिस चैनल में आपका इंसर्ट किया गया है उसका जो है इनपुट सिग्नल दिखाएगा। कहाँ, हमारा जो सिग्नल इंडिकेटर होगा, आपका लेबलिंग इंडिकेटर होगा, वहाँ पे आपको दिखाई देगा कि पर्टिकुलरली इस चैनल के अंदर आपका कितना आ रहा है। तो आपको जब तक आप गेन खोलते रहेंगे, जब तक गेन खोलेंगे तब तक आप देखेंगे कि इंडिकेटर कितने तक जा रहा है। अगर जीरो डीबी पहुंच गया तो उससे थोड़ा नीचे करके रख दीजिएगा। क्यों, आगे मैं बताऊंगा कि फिर बाद में आपको क्या करना है। आपका जो थ्री बैंड इको होगा या फिर फोर बैंड या फिर फाइव बैंड इको होगा, आपका इको बैंड को सेट कर लेना है। इको बैंड को कैसे सेट किया जाता है देखिए, तो इको बैंड को आपका जैसे कि हम पहले बता चुके हैं कि तबले का धक्का, तो उस हिसाब से आपका जो H F H F section होता है, हाई फ्रीक्वेंसी जो होता है, उसको टोटल कट कर लीजिएगा। फिर बाद में मिड जो होता है वो ट्वेंटी फाइव से थर्टी तक आप खोल के रखना चाहते हैं तो खोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर बेस को आपको सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट तक आपको कर देना है। अब उसके ही अकॉर्डिंग, मतलब जो हमारा तबले वाले हैं उसको ज़्यादा बेस खोल के दीजिएगा मत, क्योंकि आपका ऑक्टापेड भी चल रहा है, ये याद में रखना है आपको। तो ऑक्टापेड को भी मैचिंग करना है आपको, ज़्यादा बेस ज़्यादा बेस खोल देंगे तो आपका दिक्कत हो जाएगा और ज़्यादा बेस खोलने से वो फट भी जाता है। तो उसको ध्यान में रखते हुए आपको इस टाइप का सेट करना है। फिर बाद में जो होगा आपका, जो हमारा आउटपुट सेक्शन में आएगा क्या, ऑक्स आउट जो होगा, आप ऑक्स आउट से अगर कोई मॉनिटर दिए होंगे तो आपको उसको खोल खोलने के लिए आपको बोल बोल दीजिएगा कि भाई वहाँ से अगर स्टेज के पास में आपका जो एम्पलीफायर होगा उसको आप तो ऑन कर ही चुके होंगे, तो उसका भी देख के गेन बढ़ाइए जब तक आपका होमिंग ना हो। तो होमिंग होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं, उससे थोड़ा वॉल्यूम थोड़ा सा कम कर लीजिएगा तो आपका अच्छी तरह से सेटअप हो जाएगा। फिर बाद में आएंगे हमारा जो पेन का सिस्टम होगा। पेन अगर आपका स्टीरियो माइक्रोफोन होगा, जैसे मैं पहले ही स्टीरियो माइक्रोफोन टेक्निक्स को लेके एक वीडियो बनाया था और भी वीडियो आने वाला है, तो उसमें ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं आया उस वीडियो के अंदर, तो इसीलिए हम माइक्रो स्टीरियो माइक्रोफोन टेक्निक को हम शेयर नहीं किए। तो चलिए उसका ऊपर बाद में कभी आएंगे, तो उसके बाद देखेंगे कि पेन को हम मान लीजिए बीच में ही हम रख दिए। फिर बाद में आएगा आपका फेडर, फेड फेडर से पहले जो आएगा आपका एल एफ का स्विच आएगा। फिर आपका जो होगा
ग्रुप का सिस्टम मेन मास्टर आउटपुट के लिए जो स्विच होगा आप उसको सारा कुछ चीज़ ऑन कर लेंगे। फिर बाद में एल एफ को ऑन करेंगे आप, मैंने उसके बाद आफ्टर फेडरलेशन तो उसको ऑन करने के बाद आपको फेडर को आप बढ़ाइएगा तो आपका लेवलिंग इंडिकेटर में आपका आ जाएगा। फिर पी एल एफ को आप बंद कर लेंगे तो एल एफ में जो आपका डायरेक्टली आउट हो रहा है तो उस आउट को आप देखेंगे, उसको जाके जीरो डी बी में आपको सेट करना है। तो इस हिसाब से आपका हो, हो गया, आपका परफेक्टली जो आपका सेट हो गया, मिक्सचर के अंदर सेटिंग हो गया, ऐसे कर लेना चाहिए। तो ये हो जाएगा आपका परफेक्टली सेटिंग। जो हम जैसे क्वेश्चन में बताए थे कि जो आपका हो गया था क्वेश्चनिंग का जो ऑप्शन था आपका कि how to set mixture in live program, तो इस टाइप का करके आप हर माइक्रोफोन को हर इनपुट को आप दे सकते हैं। पहले आपको ये सारा कुछ चीज़ ध्यान में रखना है, इसको आप कभी भूलिएगा मत। अगर आपका मिक्सचर में इस टाइप का फीचर्स है, जैसे एल एन एच का मिक्सचर हो गया, यामा M G P thirty two हो गया, या फिर आपका Yamaha M G twenty twenty X U हो गया, फिर M G M G series का बहुत सारे मिक्सचर आते हैं वो हो गया, पुराना मॉडल का भी आते हैं, नया मॉडल का, इस हर चीज़ में इसका फीचर दिया हुआ रहता है। साउंड क्राफ्ट का भी आता है, बहुत सारे ऐसे मिक्सचर है, एरोन्स का भी मिक्सचर है। तो आप इन सारे मिक्सचर को आपके पास है तो आप इस टाइप का करके सेटिंग कर सकते हैं। हर मिक्सचर में दोस्तों ऐसा सेटिंग कर लीजिएगा जिसमें L F P L F का स्विच ना भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो आप पर्टिकुलरली हर हर चैनल को म्यूट कर लेंगे, फिर बाद में इनपुट सेक्शन को देख के आप देख लेंगे। जो पर्टिकुलरली एक चैनल को चेक करना चाहते हैं तो आप उस हिसाब से चेक कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस टाइप का करके आपको अच्छी तरह से सेट कर लेना है। दोस्तों वीडियो तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जा रहा है, आप अगर इस वीडियो को अच्छे से अच्छे सपोर्ट देंगे तो हम इस टॉपिक का जो दूसरा भाग है हम वो लेके आएंगे। तो जो सीक्वेंस होगा वो बहुत ही अच्छा होगा। और आप देख सकते हैं इस वीडियो के अंदर आप एंड तक पहुंच चुके हैं तो आपको बहुत सारे ऐसे जानकारी हो गया होगा जो कि आपको पता नहीं था। इसमें और भी ये तो सिंपल सी चीज़ हम बताएं, और भी बहुत सारे जो भी इनपुट्स रहते हैं, बहुत सारे मिक्सचरों में इंसर्ट के फीचर्स भी रहते हैं, उसमें आप कैसे करके इसको और भी ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं। और भी बहुत सारे ऐसे चीज़ है जो मिक्सचर को लेकर हमको समझना है, तो आप वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। तो जाते जाते वीडियो को लाइक कमेंट शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो भाई वीडियो वीडियो के अंदर ज़्यादा हमारा चैनल सपोर्ट नहीं हो रहा है, तो भाई वीडियो को शेयर जल्दी से जल्दी करो। आज के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।